Hello friends, welcome to my channel. Friends, आपको हमारे चैनल पर हर चीज़ सीखने को मिलेगा, जो भी आप सीखना चाहें। प्लीज़ आपको कमेंट करना होगा, आप कमेंट करिए, प्यारे प्यारे कमेंट करिए, आपको जो भी सीखना हो। मैं आज आपको कैप डिज़ाइन दिखा रही हूँ। फर्स्ट नंबर है kuraisia Design की एक कैप है। इसको अगर आपको बनाना सीखना है तो मेरे चैनल पर भी ये इसका लिंक है, मैं आपको इस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दूँगी, मोर लिखा रहेगा, आप उसको टच करिएगा, आपको वीडियो मिल जाएगा। ये नंबर वन कैप है। ये मैंने देखिए थोड़ा मोटा ऊल था उससे बनाया है। बहुत ही प्यारी, बहुत ही मोटी और गर्म करने वाली ये कैप तैयार हुई है। लेडीज़ जेंट्स सभी के लिए है, बच्चों बड़ों के लिए, सभी के लिए ये कैप है। अब आपको दूसरे नंबर की कैप मैं दिखाने जा रही हूँ। अगर आपको ये दूसरे नंबर की कैप सीखना है तो इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लिंक टच करिएगा और फिर पूरा वीडियो देख लीजिएगा। इसको भी मैंने kuraisia से ही बनाया है, लेकिन इसमें कहीं एक भी जगह भी आप देखेंगे जाली नहीं है। और इसको मैंने लंबी लंबी धारियों के रूप में बनाया है और इसका पूरा वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है। आप प्लीज़ मेरे चैनल पर वॉच कीजिए, देखिए आपको बहुत सारे वीडियोस मिलेंगी। इसको सीखना है तो आप कमेंट में नंबर दो कैप सिखाइए लिख दीजिएगा, मैं इसका दोबारा से मैं वीडियो अपलोड कर दूंगी और लिंक तो मैंने दे ही रखा है। इसके बाद आप देखिए तीसरे नंबर की कैप, तीसरे नंबर की कैप को भी आपको उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी और बहुत आसान है उसको बनाना, मैंने बहुत आसान तरीके से बनाया है। देखिए इसको मैंने सिलाइयों से बनाया है इस तरह की कैप। ये जेंट्स कैप है, अब तो लेडीज जेंट्स सब एक ही जैसे लगाते। डबल बॉर्डर बनाया है मैंने यहाँ पर, पहले डबल बॉर्डर बनाकर 120 फंदे मैंने लिए थे और इसको एक सीधा एक उल्टा का मैंने ये बॉर्डर बनाया और डिज़ाइन ऊपर मैंने थ्री का वन किया है, वन का थ्री करके ये डिज़ाइन बनाई है। और इसमें भी कहीं आपको जाली नहीं मिलेगी, बहुत गर्म रखने वाली सॉफ्ट सी कैप तैयार हुई है। इसको हमने टेन इंचेस बुनना है। टेन इंचेस बुनने के बाद फिर हमने पूरे फंदों को एक साथ उतार दिया है और उसको सुई में लेकर के सिलाई कर दी है। बिल्कुल आसान तरीका, कोई भी बना सकता है इस तरह की कैप। आप अपने कलर के हिसाब, अपनी पसंद के हिसाब से कलर लीजिएगा। अब चौथे नंबर की कैप आप देखिए फ्रेंड्स, ये भी आसान तरीका है इसका भी बनाने का है। देखिए इसको मैंने दो कलर में बनाया है और ये भी बहुत आसान तरीके से मैंने सिलाइयों से बनाया है इस कैप को। इसमें भी मैंने 120 फंदे लिए थे, एक सीधा एक उल्टा का बॉर्डर बनाया। उसके बाद हमने 30 सिलाइयाँ सीधी उल्टी की बुनी और इसके बाद धारियाँ डाली।
और फ्रेंड, मैंने ये ऊपर इसको फिर घटाया है हमने। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, चार चार सिलाइयों की धारियाँ हैं। छः धारियों के बाद फिर हमने इसमें हमने घटाया है यहाँ पर शेप देने के लिए। ये देखिए, यहाँ से और ये भी टेन इंचेस ही बुनी गई है, लेकिन मैंने इसको सिक्स इंच बुनने के बाद, बुनाई के बाद फिर हमने इसको घटाया है। इस तरह देखिए चार जगह से हमने बराबर बराबर फंदों में बांट लिया, तीस तीस फंदों पर। तीन का एक किया है, तीन का एक चोटी की तरह घटाया है और लास्ट में टेन इंचेस होने के बाद जो भी फंदे बचे सबको एक साथ उतार कर फिर नीडल से सिलाई कर दी है। ये भी बहुत प्यारी कैप तैयार हुई है। मैंने आपको चार तरह की कैप दिखाई। इनमें से अगर आपको किसी भी तरह की कैप सीखना हो तो आप नंबर के साथ कमेंट कीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you for watching. Like subscribe करना ना भूलिएगा और शेयर भी करिएगा अपने फ्रेंड सर्कल में जिनको कैप बनाना है। मिलते हूँ अच्छे अगले अगले वीडियो में।